Show Last Transactions During Sale Voucher इस presentation के माथिम से हम बिजी में Show Last Transactions During Sale Voucher फीचर के बारे में जानेंगे इस फीचर को एनेबल करके आप बिजी में During the Transactions देख सकते हैं कि उस पार्टी को या फिर किसी भी पार्टी को जो आइटम आपने सेलेक्ट करी है वैल किस फ्राइस पे Last Sale हुई है क्या-क्या Discounts आपने Offer करे थे तो बिसिकली जो भी Previous Transactions है उस पार्टी की या किसी भी पार्टी की वे आप व्यू कर सकते हैं आप Specify कर सकते हैं कि Previous कितनी Transactions आप व्यू करना चाते हैं माली जी आप 10 Transactions व्यू करना चाते हैं तो वह कर सकते हैं 5 करना चाते हैं 20 करना चाते हैं इस तरीके से जितनी Transactions आप व्यू करना चाते हैं वे आप During Voucher Fitting व्यू कर सकते हैं Feature को Enable करने के लिए Administration, Configuration, Features Options, Inventory tab मे Show Last Transactions During Sales Feature को Enable करेंगे Feature को Enable करने पर एक छोटे से Text Box अपियर होगा जिसमें आप बता सकते हैं कि Last कितनी Transactions आप व्यू करना चाते हैं Features के बिलकुल नीचे Show Last Transactions During Purchase फीचर भी है यही सेम फीचर आप यदि Purchase Voucher में During Purchase Transaction आप पाटी की Last Transactions व्यू करना चाते हैं तो आप इस Feature को Enable कर सकते हैं Save Button प्रेस करेंगे Configuration को Save करने के लिए इसके बाद हम एक Sales का Voucher एंटर करेंगे Sales से जुड़ी Detail Center करी, Party, Material Center, Item Select किया देखिए, Item Select करते ही, Previous जो उसकी Sale History थी वे आपको स्क्रीन पर नजर आगी यह List Price था, Discount का Basis क्या था, कितना Discount का Amount था, Net Amount क्या था जब हमने इसको Last Sale किया था, तो वो आप देख सकते हैं Bottom में Button है, Show All Parties यदि आप उसको Click करते हैं, तो यह Item जिस जिस Party को भी Sale हुई है मतलब Basically, इस Item की Previous जो Transactions है, चाहिए वो किसी भी Party से हो वे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसके बाद है Show Purchase Transactions यह Item की जितनी भी Purchase Transactions है, अभी वे Sales Transactions शो कर रहा था यदि आप Purchase Transactions भी देखना चाहते हैं, तो इस Button को Click करके अब देख सकते हैं तो Basically, जैसे ही आप Item को Sale या Purchase कर रहे हैं तो उस Item की Previous जो भी Transactions है, Sale की या Purchase की, Particular एक Party से या सभी Party से वे आप Voucher Feeding के दोरान ही देख सकते हैं हो, इस Presentation के तुरू आप Easily Busy में Show Last Transactions During Sale Purchase Feature को यूज़ कर पाएंगे देखने के लिए धन्यवाद और वीडियो के लिए हमारे YouTube चैनल पर सब्सक्राइब करें धन्यवाद